डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक सॉल्व किया है और आज जो है हम क्वेश्चन नंबर सोलह सत्रह को सॉल्व करेंगे। तो देखते जाइए कैसे आ, ये क्वेश्चन जो है सॉल्व करना है हमको। तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। एक्स वाई जेड साझेदार हैं जो क्रमशः दो अनुपात एक अनुपात एक के अनुपात में लाभ बांटते हैं। उनकी पूंजी क्रमशः बीस हज़ार रुपये, बारह हज़ार रुपये और आठ हज़ार है। लाभ का अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात एक अनुपात एक, पूंजी दिया हुआ है बीस हज़ार, बारह हज़ार और आठ हज़ार। साझेदारों को पूंजी पर छः प्रतिशत वार्षिक जो है ब्याज दिया जाता है। आहरण पर पाँच प्रतिशत ब्याज लगाया जाता है। एक्स को दो सौ पचास रुपये मासिक वेतन पाने का अधिकारी है। मतलब एक्स जो है दो सौ पचास रुपये मासिक, मतलब इसको गुणा करना पड़ेगा किससे, बारह से, दो सौ पचास गुणित बारह करना पड़ेगा, ठीक है। जेड बिक्री पर एक प्रतिशत कमीशन पाता है। वर्ष 2007 में पंद्रह हज़ार रुपये का लाभ तथा बिक्री दो दो लाख रुपये की हुई। उनके आहरण पर क्रमशः पाँच हज़ार, तीन हज़ार और पैंसठ सौ रुपये के हुए, ठीक है, छः हज़ार पाँच सौ रुपये के हुए, जिन पर ब्याज क्रमशः सौ रुपये, पचास रुपये और दो सौ पचास रुपया का था। फर्म का लाभ हानि नियोजन खाता और साझेदारों के पूंजी खाते बनाइए। हमको इसका बनाना है, क्या बनाना है, लाभ हानि नियोजन खाता बनाना और साझेदारों के पूंजी खाता बनाना, ठीक है। एक एक करके हम समझते जाएंगे किस प्रकार से बनेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सोलह, ये देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह का लाभ हानि नियोजन खाता। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, लाभ को लिखते हैं। शेष लाया गया करके लाभ को लिख दिया। यहाँ पे देखिए शेष लाया गया कितना, पंद्रह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये हमने लिख दिया, शेष लाया गया पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। कहाँ, सॉरी पंद्रह सौ बोलता हूँ, पंद्रह हज़ार, ठीक। कहाँ से आया, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है कि वर्ष दो हज़ार सात में पंद्रह हज़ार रुपये का लाभ, तो पंद्रह हज़ार का ऊपर लाभ था तो उसको शेष लाया गया करके लाभ करके पंद्रह हज़ार रुपये लिख दिए, क्लियर है। अब हमको क्या क्या देखना है, लाभ हानि नियोजन खाता का फॉर्मेट है, उसी फॉर्मेट के हिसाब से चलना है। इधर क्या रहता है, तो इधर आहरण पर ब्याज को ही लिखते हैं समाकलन पक्ष में, इधर पूंजी पर ब्याज, वेतन कमीशन और अन्य कोई खर्च है तो उसको लिखते हैं। तो पूंजी पर ब्याज, वेतन कमीशन दिया हुआ है, इन सबको हमको लिखना है बस, और कुछ नहीं करना है। तो सबसे पहले हमको देखिए क्या करना है, पूंजी पर ब्याज लिखा है कितना परसेंट, छः प्रतिशत वार्षिक की दर से दिया जाता है। तो छः प्रतिशत के हिसाब से हम पूंजी पर ब्याज की गणना कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे बीस हज़ार रुपये का छः बटे सौ कर दिया, कितना आ गया, बारह सौ रुपये आ गया, ठीक है। उसी प्रकार वाई का बारह हज़ार गुणी छः बटे सौ करेंगे तो सात सौ बीस आ जाएगा। जेड का भी आठ हज़ार आठ हज़ार गुणी छः बटे सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ अस्सी रुपये आ जाएगा। क्लियर है। इसको हमने कहाँ लिख दिया, तो इसको हमने यहाँ पे लिख दिया पूंजी पर ब्याज खाता से करके एक्स वाई जेड बारह सौ, सात सौ बीस और चार सौ अस्सी, टोटल कितना हो गया, चौबीस सौ रुपये हो गया, ठीक है।
अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए प्रश्न में और क्या लिखा है, तो प्रश्न में लिखा है वेतन। वेतन की बात की है, एक सौ को दो सौ पचास रुपये वेतन पाने का अधिकार है, तो एक सौ को दो सौ पचास हम यहाँ पे लिखेंगे वेतन खाता से एक्स, तो दो सौ पचास गुणित बारह कर दिए, कितना आ गया, तीन हज़ार रुपये आ गया, ठीक है। ऐसे ही करना है आपको, एक सौ पचास गुण, दो सौ पचास गुणित बारह बराबर तीन हज़ार, ठीक है। अब कमीशन है, प्रश्न में कमीशन दिया तो जेट की बिक्री पर एक प्रतिशत कमीशन पाता है, तो जेट बिक्री पर, तो बिक्री हमारा दो लाख है, दो लाख का एक प्रतिशत निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए हमने कैलकुलेशन उसका भी किया है, दो लाख का एक बटे सौ बराबर दो हज़ार रुपये, तो दो हज़ार रुपये क्या है, कमीशन है, एक प्रतिशत बिक्री पर, एक प्रतिशत कुल बिक्री पर, ठीक है। तो ये दो हज़ार रुपये आ गया, इसको हमने कमीशन खाता से करके लिख दिया जेट को, क्लियर है। और कुछ नहीं है, और यहाँ पे एक प्रश्न में किसी प्रकार का और कोई समायोजन की बात नहीं कही गई है, ठीक है। तो बस इतना ही है, इतने को ही आपको लिखना है। और आहरण है, ये देखिए यहाँ पे एक चीज़ और शामिल करना है, आहरण हमारा पाँच हज़ार, तीन हज़ार और पैंसठ सौ, छः हज़ार पाँच सौ का, जिनमें ब्याज सौ रुपये पचास और दो सौ पचास, इसको हमको इस पक्ष में लिखना है, समाकलन पक्ष में। आहरण पर ब्याज खाता से एक्स का सौ रुपये, वाई का पचास रुपये और जेड का दो सौ पचास रुपये हो गया। यहाँ से लिए हमने सौ रुपये, पचास रुपये, दो सौ पचास रुपये, तो इस टाइप से इसको बनाना है हमको। और क्या करना है, तो यहाँ पर हमारा पंद्रह हज़ार और चार हज़ार को चार सौ को जोड़ दो, तो पंद्रह हज़ार और चार सौ जोड़ दिए के अंदर कितना हो गया, पंद्रह हज़ार चार सौ हो गया। पूंजी पर ब्याज, इधर जो समाकलन पक्ष है उसमें तीन मदे हैं, एक तो पूंजी पर ब्याज है, वेतन है, कमीशन है, इन तीनों को जोड़ देंगे तो तीन दो पाँच, पाँच दो सात हज़ार चार सौ, सात हज़ार चार सौ हो रहा है, लेकिन इधर का पंद्रह हज़ार चार सौ हो रहा है, ठीक है। तो इधर का ज़्यादा है तो इस तरफ के योग से हम इधर के योग को घटा देंगे, तो पंद्रह हज़ार चार सौ में सात हज़ार चार सौ को घटा दो तो कितना आ गया, आठ हज़ार रुपये आ गया। कितना आ गया, आठ हज़ार। अब इस आठ हज़ार को हम क्या लिख देंगे, लाभ साझेदारों के पूंजी खाता से करके लिख देंगे। एक्स वाई जेड को बांटेंगे, तीनों को कौन सा अनुपात में बांटेंगे, तो अनुपात प्रश्न में दिया हुआ है, ये देखिए दो अनुपात एक अनुपात एक, इसी अनुपात में हमको बांटना है, तो इसी अनुपात में हमको बांटना है। तो यहाँ पर हमने उसका कैलकुलेशन शीट भी बनाया है, ये देखिए यहाँ पे दो अनुपात एक अनुपात एक के अनुपात में बांटेंगे, तो यहाँ पे एक्स का, तो एक्स का यहाँ पे आठ हज़ार गुणित दो, आठ हज़ार गुणा दो बटे चार, दो कैसे, तो ये दो यहाँ पे आया और एक दो तीन, मतलब कितना दो एक तीन एक चार, तो टोटल चार, दो बटे क्या होगा चार, ठीक है।
यहाँ पर निकाल लिए तो कितना आ गया चार हज़ार। उसी प्रकार वाई का निकालेंगे तो आठ हज़ार गुणित अब एक अनुपात है तो एक बटे चार कर देंगे तो हमारा दो हज़ार आ गया। उसके बाद जेड का भी एक अनुपात है तो एक बटे चार कर दिए तो ये हमारा कितना आ गया दो हज़ार। इसी को हमने यहाँ पर लिख दिया साझेदारों के पूंजी खाता से एक्स वाई जेड चार हज़ार दो हज़ार दो हज़ार, टोटल कितना हो गया आठ हज़ार रुपये। तो ये, ये जो है लाभ हानि खाता बन गया, लाभ हानि नियोजन खाता। इसी प्रकार से बनेगा लाभ हानि नियोजन खाता, जैसे आप पिछले जितने भी क्वेश्चन है उसमें बनाते आ रहे हैं वही है, इसमें कोई अंतर नहीं है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे इसका पूंजी खाता को, साझेदारों का पूंजी खाता। तो साझेदारों के पूंजी खाते में सारे चीज़ों को लिखना पड़ता है। एक तो साझेदार के द्वारा लाई गई पूंजी को भी लिखना पड़ता है, आहरण को भी लिखना पड़ता है, आहरण पर ब्याज को भी लिखना पड़ता है, ठीक है। तो साझेदार के द्वारा लाई गई पूंजी को हम समाकलन पक्ष में लिखते हैं, शेष लाया गया करके। साझेदार की जो पूंजी है यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है बीस हज़ार, बीस, बीस हज़ार, बारह हज़ार और आठ हज़ार रुपये। इसी को हमने यहाँ पे लिख दिया शेष लाया गया करके बीस हज़ार, बारह हज़ार और आठ हज़ार। अब वेतन, वेतन खाता को, वेतन हमने दिया किसको दिया, एक्स को दिया, लाभ हानि नियोजन खाता में बनाया है ना, यहाँ पे लिखा है देखो एक्स को वेतन दो सौ पचास रुपया मासिक वेतन का अधिकारी है, तो वेतन खाता को करके हम एक सौ तो दो सौ पचास गुणित बारह करेंगे तो तीन हज़ार रहा है, तो एक के में लिखेंगे और वाई के में और जेड के में कुछ नहीं रहेगा, केवल डैश रहेगा, ठीक है। उसके बाद पूंजी पर ब्याज खाता को, अब पूंजी पर ब्याज लाभ हानि खाता में हमने पहले ही कैलकुलेशन कर लिया है, ये देखिए, तो पूंजी पर ब्याज बारह सौ, सात सौ बीस और चार सौ अस्सी पूंजी पर ब्याज खाता को करके इसको डालेंगे और कमीशन को डालना है, ठीक है, दो हज़ार रुपये को। किसको दिए कमीशन, जेड को, तो जेड के में जाएगा, लेकिन पूंजी पर ब्याज एक्स वाई जेड तीनों को में लिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने वही काम किया, वेतन खाता को करके ये देखिए एक्स में ही लिखेगा, लिखे और पूंजी पर ब्याज खाता को करके तीनों के में एक्स वाई जेड बारह सौ, सात सौ बीस और चार सौ अस्सी और कमीशन खाता को करके केवल जेड का है तो जेड के में लिख दिए दो हज़ार रुपया, क्लियर है। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, लाभ हानि खाते को ही देख देख करके आप लिखना है आपको साझेदारों के पूंजी खाता, तो एक्स वाई जेड ये देखिए चार हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, ये जो लाभ है उसका वितरण हुआ, इसी को हम यहाँ पर भी लिखेंगे लाभ हानि खाता या लाभ हानि नियोजन खाता को करके चार हज़ार, दो हज़ार और दो हज़ार, क्लियर है। अब इस पक्ष में क्या आएगा, तो इस पक्ष में लाभ हानि खाते का जो आहरण है, आहरण पर ब्याज है उसको लिखेंगे, ठीक है। ये वाला लाभ हानि खाते का आहरण पर ब्याज को लिखते हैं। तो हमने सबसे पहले तो आहरण को देखेंगे कि आहरण है कि नहीं, आहरण नहीं है तो आहरण पर ब्याज कैसे होगा। तो ये उनके आहरण पर क्रमशः पाँच हज़ार, तीन हज़ार और पैंसठ सौ, छः हज़ार पाँच सौ रुपये है। तो इसको पहले लिखेंगे पाँच हज़ार तीन, पाँच हज़ार तीन हज़ार और पैंसठ सौ को, उसके बाद फिर ये वाले को लिखेंगे आहरण पर ब्याज को। तो यहाँ पे हमने देखिए पाँच हज़ार, तीन हज़ार और छः हज़ार पाँच सौ को लिख दिया। अब आहरण पर ब्याज खाता से करके सौ, पाँच, पचास और दो सौ पचास लिख दिया, ठीक है। इतना लिखने के बाद हमको योग लगाना है, एक विकलन पक्ष का और दूसरा समाकलन पक्ष का। तो विकलन पक्ष का योग समाकलन पक्ष के योग से कम है, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसमें पूंजी भी शामिल है, तो इस सबको जोड़ेंगे तो बीस हज़ार, तीन हज़ार और बारह सौ और चार हज़ार, तो बीस, तीन, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस हज़ार दो सौ रुपया। ठीक उसी प्रकार इसको भी जोड़े तो हमारा हो गया चौदह हज़ार सात सौ बीस रुपया, और यहाँ पर भी जोड़े हैं तो बारह हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, ठीक है। आठ दो दस, दस दो बारह, बारह हज़ार चार सौ अस्सी, ठीक। तो इस प्रकार से आपको जोड़ना है। जोड़ करके इस पक्ष को योग लगाइए तो इसमें तो केवल आहरण आहरण पर ब्याज है, तो पाँच हज़ार एक सौ, इधर तीन हज़ार पचास और छः हज़ार पाँच सौ, तो छः हज़ार सात सौ पचास हो जाएगा ये। तो इसको माइनस करेंगे इस अट्ठाईस हज़ार दो सौ में पाँच हज़ार एक सौ को माइनस कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, तेईस हज़ार एक सौ। उसी प्रकार ये चौदह हज़ार सात सौ में ये दोनों को योग करके जो माइनस कर देंगे तो तीन हज़ार पचास माइनस हो जाएगा चौदह हज़ार सात सौ बीस में, सात सौ बीस में तो कितना आ जाएगा, तो ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तर। उसके बाद बारह हज़ार चार सौ अस्सी में माइनस करेंगे इन दोनों को जोड़ करके तो आ गया हमारा पाँच हज़ार सात सौ तीस, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है प्रश्न जो है बनेंगे। ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ये क्वेश्चन नंबर सोलह है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर और जानते हैं कि इसको कैसे बनाना है। अनुभव और काजल एक फर्म में दो अनुपात एक के अनुपात में साझेदार हैं। उनकी पूंजी क्रमशः नब्बे हज़ार रुपये और साठ हज़ार रुपये है। देख लीजिए कितनी पूंजी है, नब्बे हज़ार और साठ हज़ार। वर्ष के दौरान लाभ चार पैंतालीस हज़ार, वर्ष के दौरान लाभ कितना लिखा है, पैंतालीस हज़ार है। साझेदारी संलेख के अनुसार अनुभव सात सौ रुपये प्रति माह एवं काजल, ये इसमें ये वाली चीज़ को ध्यान रखना, वर्ष के दौरान शब्द दिया है। पहले भी एक क्वेश्चन था तेरह नंबर का क्वेश्चन, उसमें भी वर्ष के दौरान, ये देखिए तेरह नंबर में भी इसी वर्ष के दौरान तीस हज़ार का लाभ हुआ था, ऐसे लिखा था। और नोट में इसका लिखा हुआ था कि इसी वर्ष के दौरान लाभ इसका आशय चालू वर्ष के समस्त समायोजन के पश्चात लाभ से है। उसी प्रकार यहाँ पर भी वर्ष के दौरान शब्द दिया और पैंतालीस हज़ार रुपये दिया है, ठीक है। और साझेदारी संलेख के अनुसार अनुभव सात सौ रुपये प्रति माह और काजल जो है पाँच सौ रुपये प्रति माह वेतन पाने का अधिकारी है। पूंजी पर पाँच प्रतिशत के दर से ब्याज दिया जाता है और वर्ष की समाप्ति पर आहरण अनुभव आठ हज़ार पाँच सौ और काजल छः हज़ार पाँच सौ रुपया थे। आहरण पर पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज लगाया जाता है। लाभ हानि नियोजन खाता एवं साझेदारों के पूंजी खाते परिवर्तनशील पूंजी पद्धति पूंजी मानते हुए बनाइए, परिवर्तनशील पूंजी मानते हुए बनाइए। आप प्रश्न के नीचे में टिप्पणी में भी दिया है कि वर्ष के दौरान लाभ इसका आशय समस्त समायोजन घटाने के पश्चात लाभ से है। कहने का तात्पर्य है कि अगर वर्ष के दौरान लाभ प्रश्न में अगर दिया है, इस प्रकार का वर्ड अगर दिया है, दौरान शब्द दिया है, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, केवल लाभ को लिखना है, शेष लाया गया कितना, पैंतालीस हज़ार रुपये लिख दीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे जैसे हमने लिखा, क्या लिखा, शेष लाया गया, कितना रुपया शेष लाया गया, पैंतालीस हज़ार रुपये, ठीक है, लाभ का। और फिर उसमें हम क्या करेंगे, पैंतालीस हज़ार रुपये हो गया। अब यहाँ पे देखिए विवरण में, विवरण में हम लाभ करके लिख देंगे साझेदारों के पूंजी खाता से अनुभव और काजल। तो अनुभव का तीस हज़ार रुपये और काजल का पंद्रह हज़ार, अनुभव का कितना तीस हज़ार और काजल का पंद्रह हज़ार, टोटल कितना हो गया। इसको बांट दिए हम, कैसे बांटे हैं तो प्रश्न में जी दिया हुआ उसी अनुपात में, कौन सा अनुपात है तो दो अनुपात एक, दो अनुपात एक के अनुपात में बांटे हैं किसको, पैंतालीस हज़ार रुपये की इस राशि को, पैंतालीस हज़ार रुपये की इस राशि को हमने इसी अनुपात में बांटा है। क्लियर है, ये देखिए बांट करके भी आप लोगों के लिए। तो ये हो गया क्या, लाभ हानि का वितरण अनुभव और काजल। तो पैंतालीस हज़ार का दो बटे तीन और पैंतालीस हज़ार का एक बटे तीन बराबर कर देंगे हम, काट पीट देंगे तो ये हमारा क्या आ रहा है तीन तीस हज़ार और ये पंद्रह हज़ार, ठीक है। अब इसी का हम क्या बनाएंगे, साझेदारों का पूंजी खाता। अच्छा, इसमें एक प्रश्न आपके दिमाग में उठता होगा कि इसमें पूंजी पर ब्याज, कम वेतन, ये सबको क्यों नहीं लिखे। तो प्रश्न में जो दिया है कि वर्ष के दौरान शब्द देगा तो वो है समस्त समार्जन के पश्चात की बात कर रहा है। वहाँ पर हम पूंजी पर ब्याज, कमीशन, वेतन, इन सब की गणना नहीं करते हैं, वहाँ पे नहीं लिखते हैं, लाभ हानि नियोजन खाता में नहीं लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं साझेदारों का पूंजी खाता। साझेदारों का पूंजी खाता में हम सबको शामिल करेंगे, चाहे वेतन हो, चाहे पूंजी पर ब्याज है, चाहे आहरण हो, चाहे आहरण पर ब्याज है, इन सबको लिखा जाता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए शेष लाया के करके हमने साझेदारों का जो पूंजी था अनुभव का नब्बे हज़ार और काजल का साठ हज़ार, उसको लिखा। प्रश्न के हिसाब से चलते जाएंगे एक एक करके। यहाँ पे प्रश्न में दिया कर दिया ना, अनुभव का उनकी पूंजी क्रमशः नब्बे हज़ार और साठ हज़ार रुपये है। तो नब्बे हज़ार और साठ हज़ार को हमने यहाँ पे लिख दिया, शेष लाया गया नब्बे हज़ार अनुभव का, साठ हज़ार काजल का, ठीक है। उसके बाद वेतन की बात किया गया है यहाँ पे प्रश्न में कि अनुभव को सात सौ रुपये प्रति माह, प्रति माह बोला तो सात सौ गुणित बारह करना पड़ेगा, और काजल को, काजल को लिखा है पाँच सौ रुपये प्रति माह, तो पाँच सौ गुणित बारह करना पड़ेगा, और इनका दोनों का वेतन को निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो अनुभव और काजल तो सात सौ गुणित बारह का बारह सत्ते चौरासी, आठ हज़ार चार सौ हो गया, और कितना है पाँच सौ है तो बारह पंचे साठ, छः हज़ार हो जाएगा। तो वेतन जो है अनुभव का आठ हज़ार चार सौ और काजल का छः हज़ार रुपये हो गया। वेतन की गणना करना आपको आसानी से आ जाएगा, क्योंकि सात सौ गुणित आप बारह कर लीजिए और पाँच सौ गुणित बारह करेंगे तो आ जाएगा। पूंजी पर ब्याज खाता को, पूंजी पर ब्याज खाता को, पूंजी पर ब्याज निकालना है हमको, तो पूंजी कितना दिया हुआ है यहाँ पर देखिए नब्बे हज़ार और साठ हज़ार, ठीक है। पूंजी पर ब्याज यहाँ पर से लिए हमने प्रश्न से लिया है, पूंजी पर पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज दिया जाता है, तो पूंजी पर ब्याज को हम साझेदारों के पूंजी खाता में हम समाकलन पक्ष में दिखाते हैं, लेकिन लाभ हानि खाता में विकलन पक्ष में दिखाते हैं, इसको याद रखिएगा। तो पूंजी पर ब्याज खाता को करके हम लिख दिए, अब इसका पूंजी पर ब्याज की गणना करनी पड़ेगी हमको। तो पूंजी पर ब्याज की गणना करके आपको बता देते हैं कि कैसे होगा।
आप जानते भी होंगे कितना परसेंट दिया है, नब्बे परसेंट, नब्बे प्रतिशत दिया है, ये सॉरी नब्बे बोलता हूँ, पाँच प्रतिशत दिया है। और कितना है पूंजी, नब्बे हज़ार। तो नब्बे हज़ार का आपको करना है, नब्बे हज़ार यहाँ पे कर देते हैं, ये हो गया नब्बे हज़ार गुणित पाँच बटे सौ कर दीजिए और काट दीजिए, नौ पछे पैंतालीस, कितना आ गया, नौ पछे पैंतालीस और दो ठो शून्य है तो दो ठो शून्य लगा दिए तो पैंतालीस सौ रुपये हो गया। उसी प्रकार साठ हज़ार रुपये है, दूसरे की पूंजी कितना है, साठ हज़ार, कौन सा है, ये अनुभा की है, ये अनुभा का हो गया। और दूसरा कौन है, काजल है, तो काजल का निकाल लेते हैं, काजल का, तो काजल का साठ हज़ार गुणित पाँच बटे सौ कर लीजिए, तो यहाँ पे काट देंगे तो हमारा कितना आएगा, छः पाँच छः तीस, तीन हज़ार रुपये। ये तीन हज़ार रुपये काजल का और अनुभा का पैंतालीस सौ रुपये, चार हज़ार पाँच सौ। तो हमने यहाँ पे लिख दिया पूंजी पर ब्याज खाता को करके चार हज़ार पाँच सौ तीन हज़ार रुपये, ठीक है, इतना हो गया। अब लाभ हानि नियोजन खाता को, लाभ हानि नियोजन खाता यहाँ से ले लेंगे, हमारा जो लाभ है उसको बांटे हैं तो अनुभव को तीस हज़ार और काजल को पंद्रह हज़ार, तो लाभ हानि नियोजन खाता को करके तीस हज़ार रुपये अनुभव के खाते में डाल देंगे और पंद्रह हज़ार रुपये काजल के खाते में डाल देंगे। क्लियर है, इधर इस पक्ष का हो गया पूरा एंट्री, ठीक है, ये फॉर्मेट के हिसाब से सब चल रहा है। और उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है आहरण दिया है आठ हज़ार पाँच सौ छः हज़ार पाँच सौ, तो इसको हमको लिखना है, तो हम इसको हम लिखते हैं यहाँ पे साझेदारों का पूंजी खाता में आहरण खाता को आठ हज़ार पाँच सौ, काजल का छः हज़ार पाँच सौ हो गया। अब आहरण लिखने के बाद हम क्या लिखते हैं, आहरण पर ब्याज। तो आहरण पर ब्याज भी प्रश्न में दिया हुआ है यहाँ पे कि आहरणों पर पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज लगाया जाता है, तो पाँच प्रतिशत के हिसाब से ब्याज निकालेंगे तो आठ हज़ार पाँच सौ का पाँच प्रतिशत और छः हज़ार पाँच सौ का पाँच प्रतिशत। तो ये देखिए फिर कैलकुलेशन करके बताते हैं आपको, अनुभव का हो जाएगा, अनुभव, अनुभव का ब्याज आहरण पर, आहरण पर ब्याज, आहरण पर ब्याज तो किसका, अनुभव का, तो आठ हज़ार पाँच सौ, आठ हज़ार पाँच सौ का कितना परसेंट बोला है प्रश्न में, आ, इसका जो है पा, पाँच प्रतिशत, आहरणों पर पाँच प्रतिशत, तो पाँच बटे सौ कर देंगे, पाँच बटे सौ। अब जिसको काट दीजिए तो हमारा यहाँ पे पाँच आ गया, पाँच का गुणा करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस का पाँच हाथ का है दो, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, कितना हो गया चार सौ पच्चीस रुपया किसका, अनुभव का। उसी प्रकार हमको किसका निकालना है, काजल का निकालना है। काजल का भी ठीक उसी प्रकार होगा, काजल की जो आहरण है, काजल का आहरण पैंसठ सौ रुपये का है, अब उसका पाँच परसेंट निकालेंगे तो पाँच बटे सौ कर दीजिए, दोनों जीरो जीरो कट जाएगा। पैंसठ गुणित पाँच करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस का पाँच हाथ का है दो, पाँच छक्के छः पन, हाँ पाँच छक्के तीस, तीस और दो बत्तीस, बत्तीस तीन सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। तो ये चार सौ पच्चीस और तीन सौ पच्चीस, इसको हमने यहाँ पे लिखा आहरण पर ब्याज खाता से करके चार सौ पच्चीस और तीन सौ पच्चीस रुपये को यहाँ पे लिखा हमने। अब अब क्या करेंगे, इन दोनों का योग लगा दिए तो कितना हो रहा है आठ हज़ार और ये पाँच चार नौ सौ पच्चीस, आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस, आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपया को किसका, अनुभा का, ठीक है, अनुभा का भी कौन सा पक्ष का, ये समाकलन विकलन पक्ष का। और उसी प्रकार जो है इसका निकालेंगे हम, किसका, काजल का, तो पैंसठ सौ और तीन सौ पच्चीस को जोड़ दीजिए तो छः हज़ार पाँच तीन आठ सौ पच्चीस, छः हज़ार आठ सौ पच्चीस, छः हज़ार आठ सौ पच्चीस इसका, इसका है, ये काजल का है। ये कौन सा पक्ष का है, विकलन पक्ष का है, है ना, विकलन पक्ष। और उसी प्रकार हम इधर का निकालेंगे तो इधर का देखिए नब्बे हज़ार, आठ हज़ार चार सौ, पैंतालीस सौ, तीस हज़ार सबको जोड़ेंगे। नब्बे तीस को पहले जोड़ लीजिए, नब्बे के बाद तीस, नब्बे के बाद सौ, दस, बीस, एक लाख बीस हज़ार, और यहाँ पर इन दोनों को जोड़ लिया आठ चार बारह, तो बीस, दस तीस, बत्तीस, बत्तीस हज़ार नौ सौ, पाँच और चार नौ सौ, तो बत-, एक लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ यहाँ पर हमने ये जोड़ करके रखा है एक लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ। उसी प्रकार इन सबको जोड़े हैं तो हमारा कितना आ गया है चौरासी हज़ार, कितना आ गया है चौरासी, साठ, साठ और दस सत्तर, पाँच पचहत्तर, पचहत्तर पाँच अस्सी, एक इक्यासी, इक्यासी और तीन चौरासी, तो चौरासी हज़ार यहाँ पे आ गया। इस चौरासी हज़ार में से काजल का हमारा कितना हो रहा है छः हज़ार आठ सौ पच्चीस को माइनस करेंगे, यहाँ पे लिखे हैं हमने, है ना, तो चौरासी हज़ार में छः हज़ार आठ सौ पच्चीस को माइनस कीजिए तो कितना आ रहा है सत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर, और इसका आ रहा है कितना, कैसे माइनस करना है ये भी जानते होंगे आप। चौरासी हज़ार में आठ, ये छः हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये काजल का निकाल रहे हैं, तो दस में पाँच गया पाँच, और ये नौ, नौ में दो गया सात, ठीक है, और ये हो गया नौ, नौ में आठ गया एक, और ये तीन हो गया तेरह में छः, अब तीन है तो यहाँ से एक उधार लेंगे तो तेरह हो गया, तेरह में आठ गया, ये सॉरी तेरह में छः गया, तो कितना बच जाएगा सात, और ये कितना हो गया, ये आठ था, ये एक कम हो जाएगा तो सात हो जाएगा, तो सतहत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर। हमने यहाँ पे देखिए सतहत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर किया है। तो ठीक इसी प्रकार से इस जो एक लाख बत्तीस हज़ार है नौ सौ है, इस एक लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ में इन दोनों को जोड़े हैं तो आठ हज़ार जो है नौ सौ पच्चीस रुपये होगा। तो इस आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस को माइनस करेंगे तो हमारा जो आएगा वो है एक लाख तेईस हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये। तो इसी प्रकार से ये बनेगा। ठीक है, लास्ट में एक नोट डाल दीजिएगा कि वर्ष के दौरान लाभ से आशय समस्त समायोजन घटाने के बाद लाभ से है, इसलिए लाभ हानि खाता में जो है जितने भी समायोजन थे उनको जो है शामिल नहीं किया गया है। क्लियर है? तो इस प्रकार से जो है ये क्वेश्चन बनेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सोलह के बाद सत्रह है। तो ये क्वेश्चन नंबर सोलह और सत्रह दोनों जो है इसी प्रकार से बनेंगे और कोई विशेष नहीं है, आप आपसे आराम आसानी से बन सकते हैं ये सब। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो देखिए 21 मिनट का वीडियो हो जाता है, 21 मिनट 22 मिनट का, इसलिए जो है, और क्योंकि सभी चीज़ों को कवर करना रहता है, आपको समझाना भी रहता है, इसलिए जो है ज़्यादा लंबे समय के लिए वीडियो नहीं बना सकते। छोटा-छोटा 20 मिनट 25 मिनट का बनाएंगे, उससे आपको भी पढ़ने में सुविधा होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।